आज का तॉपिक है शूपर पोजिशन आफ टू पर्पेंडिकुलर सिंपल हर्मोनिक मोशन विट फ्रिक्वेंसरी रिश्यो वान इस्टो तू जिससे हम लोग लिशेजस फिगर को एक्सप्लोर करेंगे ऐसा तॉपिक का नाम भी आप लोग कह सकते हो तो यहां पर विब्स जग एक दुस्टर के उपर आते हैं तब सुपर पोजिशन होते हैं यानि कि तो हम लोग उसका रिजल्टन कैसा होगा उसका डायग्राम कैसा होगा वह सब पुछ यहां पर देखने वाले और यह दुनों विब्स के फ्रिक्वेंसी ऐसा होगा कि अगर एक का फ्रि हम लोग करता है उस पाच को हम लोग लिजर्जर्स फिगर भी कहते हैं तो आज हम लोग पहले वीडियो में एनलाइटिकल मैथोड से आगे चलेंगे यानि कि इसके लॉजिक समझेंगे और मैचमेटिकल टर्म्स को समझेंगे उसकी मतर्स से हम लोग डाग्राम बनाने की को वेव में पहले वाले वेव के लिए जो दिस्प्लिस्मेंट होगा वह हम लोग एक्स मान लेते हैं और दुस्रे वाले वेव के लिए जो दिस्प्लिस्मेंट होगा वह हम लोग वाई मान लेते हैं यहां पर फ्रिक्वेंसी क्या है एक का फ्रिक्वेंसी है अगर हम लोग ओ है तो पहले वाले के लिए equation होगा x equal a sin omega t दूसरे वाले के लिए a यहाँ पर amplitude है दूसरे वाले wave के लिए displacement होगा y equal to b b मतलब याने की amplitude sin omega कितना होगा याने कि frequency double हो जाएगा 2 omega t plus 5 होगा तो phase difference याने की y minus x का y minus x का जो phase difference होगा वो कितना है five minus zero five होगा तो यहाँ पर मैंने लिखा है कि frequency ratio one is to two so एक के लिए omega t होगा तो दूसरे के लिए two omega t होगा आप लोग यहाँ तक समझ के तो थोड़ा से हम लोग आगे चलने से पहले modify कर लेते हैं यहाँ लोग निकाल लेते क्योंकि यहां पर तो उस वाले formula से हम लोग cos theta को मतलब निकालने की कोशिस करेंगे उस equation से ठीक है ना तो क्या हो जाएगा cos omega 3 is equal to omega 3 यहाँ पर theta मान लेते हैं तो क्या होगा 1 minus x square by x square याने की x square by x square ठीक है ना तो यहाँ तक आप लोग समझ गया modify करने के बाद हम लोग क्या करेंगे इसको देखिए इस वाले को modify करते है मतलब इस b को इधेर ले आए तो क्या हो जाएगा y by b is equal to sin a plus b कुछ formula बना रहाएगा देखिए sin a plus b तो इसका formula क्या होता है sin a cos b plus cos a sin b याने की sin a cos b plus cos a sin b इस b को हम लोग इधेर ले आए समझ गए अब या करते हैं हम लोग sin 2 omega 2 omega t का value तो हम लोग का पता नहीं है किसका value पता है sin omega t का value ही पता है तो sin 2 omega t को हम लोग थोड़ सा तोर देते है plus 11 में आप लोग को मिला था sin 2 theta का formula होता है 2 sin theta cos theta तो इसके मदद से हम लोग 2 sin omega t cos omega t का value put कर दिया sin 2 omega t के जगा पर cos phi का value cos phi plus 2 omega t का value फिर से पता नहीं है तो cos 2 theta का value हम लोग को 11 पर मिला था 1 minus 2 sin square theta तो उसी प्रकार हम लोग ने लिख दिया और sin phi का value पता नहीं है तो हम लोग ने यहाँ पर वैसा ही रख दिया है तो y by b y by b हो गए sin theta sin omega t का value पता है यहाँ पर x by a है cos omega t का value भी पता है यहाँ से put कर दिया cos phi का value cos phi plus plus 1 minus 2 sin square 2 sin square omega t याँनिकि इसका square x square by a square 2 x square by a square sin phi का value sin 5 sin phi का value हम लोग नहीं पता है यहाँ से हम लोग क्या करेंगे यह जो term था यानिकि यह जो term था इस वाले तर्म को हम लोग पूरा का पूरा equation से इस side लिया याने कि equal के इस तरफ लिया है तो क्या हो जाएगा यह plus था उधर आएंगे तो minus हो जाएगा y by b minus 1 minus 2 x square by x sin 5 ठीक है ना तो इस वाले तर्म को इधर ही हम लोगों ने रख दिया है अब क्या करते है यह root over इसको हता देते है root over को हता देने के लिए क्या करना पड़ा है square करना पड़ेगा अगर हम लोग एक side में square करेंगे दोस्रा side में square करना पड़ेगा तो हम लोग ने दोनो side में square करेंगे ठीक है ना जब दोनो side को square करेंगे तब कुछ इस प्रकार से हम लोग के पास equation आते है जब हम लोग क्या करते है square करते है इस प्रकार से हम लोग के पास आते है तो यहाँ पर जो root over था यह गायब हो गए और यहाँ पर square आ गए तो cos square 5 हो गए 2x by a था तो 4x square by a square बने गए यहां पर तो इसको थोरा सा तोर देते हैं हम लोग क्या हो जाएगा इसका स्क्वर याने कि a-b whole square का फॉर्मला क्या होता है a square plus b square minus 2 a b यहां पर a क्या है y by b तो a square plus b square याने कि इसका square one minus two x square by a square इसका whole square और इसका whole square हम लोगों ने लिख दिया a power minus 2 a b 2 हम लोगोंने put करें यहां तो प्याता है यह बप्याइब प्याइब है और यह बश्यенet और साथ में यह और यह साथ में एक स्कुरेगे उप तो यहां तक समझ गए हैनगे कि तोर दिंगे चीजों को हैना सिंप्लिफाइग करने यहाँ पर तो यह तर्म अंदर हम लोगों ने हुसा दिया तो क्या होगा 2y sin 5 by b 2y sin 5 by b minus minus plus 2 into 2 4 y by b y by b साथ में क्या होगा x square by x square x square by x square यहाँ पर sin 5 sin 5 is equal to यहाँ पर जैसा है वैसा ही हम लोगों ने put कर दिया है तो y square by b square plus यह sin square 5 अंदर डाल दिया हम लोगों यह into हो रहा था था ना तो हम लोगों ने अंदर डाल दिया sin square 5 plus 4x to the power 4 divided by a to the power 4 sin square 5 minus 4x square divided by a square साथ में sin square 5 तो minus minus बागे सारे terms को as it is हम लोगों ने रखा यहाँ पर तेक है तो यहाँ पर हम लोग कुछ कुछ terms को एक ही साइट में ले आए कुछ terms को एक ही साइट में ले आए चाकि हम लोग इसे further simplicity के लिए कर सके जैसा कि 2y by b sin 5 यह तो पहले से था 2y by b sin 5 यहाँ से जो था यह हम लोगों ने इधर ले आए साइट में sin square 5 sin square 5 एक ही साइट में कर जाए क्योंकि यह एक कुछ बना रहा है यह क्या बना रहा है यह बना रहा है एक operator बना रहा है a minus b whole square का formula बना रहा है तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर एक ही साथ में इन छारों को रख तीनों को एक्ट्योली रख दिया है और तो बाकि सारों को भी हम लोगों ने ऐसा रग दिया है 4x तो डिवार 4 भाय एट डिवार 4 ये भी था और ये भी था ये जब इधर रहेंगे तो प्लास हो जाएगा ना तो इन दुनों को हम लोगों ने कॉम्मोन ले लिया बचा क्या साइन स्क्वार 5 ये हम लोगों ने जैसा था वैसा रख दिया और साथ में ये बचाता तो ये हम लोगों ने उधर ले आए तो ये प्लास था इधे रहेंगे तो मैनस हो जाएंगे ये ना तो ये तो कुछ बन गया e-b होल स्क्राइब का फर्मुला बन गया ये अंदर पुत क हम लोग माइनस कमोन लेंगे तो 4x square by square क्यों हो जाएगा साइन स्क्वार फाइप प्लस को स्क्वार फाइप और इन दोनों का फेलो क्यों हो जाएगा तो बच्चे का क्या स्क्राइब यहां पर बचा हम लोग के पास यह वहला एक तो यह है हम लोग का पाथ यानिकि दो वेप सो जब हम लोग पर पाप्रपेंडीकुलरी चोड़ते हैं तब हम लोग के पास्व रिजल्टेंट एक्वेशन आते हैं वह यह तो अब हम लोग डाइग्राम की ऊपर चल यहां पर हम लोग से नहीं और किनाने सब दोले रहे हैं याने कि फेस्ट डिफरेंस जब क्या होगा जिरो होगा इस रहे कि जब phase difference 0 होगा और case 2 हम लोग जब phase difference pi by 2 यानि कि 90 degree होगा पाई का value 180 होता है 180 by 2 divided by 2 90 होता है देखें जब हम लोग किस वाले equation पर final equation पर 5 के value 0 पूत करेंगे sin 0 का value क्या होता है 0 होता है तो y by b whole square प्लास इसी प्रकार से हम लोगों नहीं हाँ पर लिखा way by b whole square to y square by b square तो हम लोग에 पास बचा ये वाला equation और ये वाले equation को जब हम लोग solve करेंगे है ना तब हम लोग के पास इस वाले réflection करेंगे है जो की एक की तरह रेपरेजैंट करेंगे है ना यहाँ पर either है वो यहाँ से यहाँ तक थ stiff तो हम लोग समझके इसे जब हम लोग ग्राफिकल लिए समझेंगे तो यह एट वाले डाइग्राम कैसे बना तो हम लोग वह अच्छी तरी किसे देख पाएंगे तो ग्राफिकल मेतोड नेक्स वीडियो में है वह आप लोग देख सकते हो और दूसरा जब फाई का फैलो आपकार सा एक्वेशन और यह क्या है थुरा सा इलिप्स का इक्वेशन भी हो रहा है ऩह न तो यह एक्वेशन एक एक इलिप्स बनाते है जो कि सिमेट्रिकल है यॉएक्स में तक समझेंगे तो मिल देए अगले वीडियो में ताब तक एलिए चैन सुट